हेलो एवरीवन, वेलकम बाक टू दा चैनल, आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं, डिफरेंस बिट्वीन और एंड प्राइम नमबर, यह दोनों ही नमबर एक दूसरे से बहुत अलग है, बट स्टिल इसमें एक कन्फूजन रहता है, कि क्या सभी और नमबर प्राइम नमबर होते हैं, वो आज हम इस वीडियो में समझने वाले हैं, तो एंड तक वीडियो ज़रूर देखेगा, अगर आपको पसंद आए, तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत बूलिएगा, difference between odd and prime, odd and prime दोनों ही बहुत अलग चीज़े हैं, बट स्टिल इसमें confusion हो जाता है सम्टाइम्स, कि हर odd नमबर प्राइम होगा या नहीं, जबकि ऐसा नहीं है, हर odd नमबर प्राइम नहीं होता है, अब ये दोनों होते क्या हैं, पहले वो समझ लेते हैं, odd नमबर वो होते हैं जो divisible नहीं होते 2 से, not divisible by 2, जो कि 2 से divide नहीं होते, वो सब odd नमबर होते हैं, जैसे कि 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17 and so on, इसी तरीके से जो भी नमबर 2 से divide नहीं होता है, उसको odd कहते हैं, अब अगर हम बात करें, प्राइम की, प्राइम नमबर्स वो नमबर्स होते हैं, जो कि जिसके जो factors होते हैं, वो सिरफ दो ही factor होते हैं, एक तो number 1 and दूसरा वो number खुद इटसेर्फ, एक तो वो number 1 होगा factor उसका, दूसरा वो number खुद अपना factor होगा, उसके अलावा उसका तीसरा कोई भी factor नहीं होगा, ऐसे numbers prime होते हैं, जैसे example, अगर हम counting wise चलें, तो सबसे पहले अगर हम 1 देखें, तो 1 हमारा प्राइम नहीं है, because 1 ना तो prime में आता है, ना ही composite में आता है, तो 1 को हम count नहीं करते, जो हमारा सबसे छोटा prime number होता है, वो होता है 2, जिसके factors में 1 और 2, ये दो factors होते हैं इसके, जिसकी वज़ा से ये prime number होता है, ये odd number नहीं है, ये even number है, ये ही एक लौता ऐसा number है, even number है, जो की हमारा prime है, otherwise हमारे even numbers जो है, वो prime नहीं होते हैं, so factors of 2 जब हमने check किया, तो हमें पता चला, इसके दो ही factor है, इस वज़े से ये हमारा prime number है, next हमारा आता है 3, इसके भी दो ही factors है, 1 और 3, ये भी इसके अलावा किसी की table में नहीं आते हैं, next हमारा 4, 4 की table में 2 से जादा, 4 के number के जो है, 2 से जादा factor हो जाते हैं, इसलिए 4 हमारा prime number नहीं है, next prime number होगा 5, जिसके 2 factors है, 1 और 5, then हमारा होगा 7, जिसके भी 2 factor है, 1 और 7, then हमारा 9 नहीं होगा, because 9 के 3 factors होते हैं, 1, 3, and 9, क्योंकि 9 जो है, वो 3 की table में आता है, तो 9 हमारा prime number नहीं है, next होगा हमारा 11, so 1 and 11 जिसके factors है, इसी तरीके से हम चेक करते हैं, जिस number के सिरफ 2 factors होते हैं, 2 भी factor कौन से होगे, एक तो वो 1 होगा, और एक तो वो खुद अपना number होगा, इन दोनों के अलावा, उनका कोई भी 3 इस तरह factor नहीं होता, ऐसे number prime होते हैं, अब हम notice करेंगे, हमारे जो numbers है, वो है, तो यह odd numbers ही, बट हम यह नहीं कह सकते कि सभी odd number prime होते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक difference है, कुछ odd numbers ऐसे भी है, जो कि prime नहीं है, जैसे कि 9 हमारा prime नहीं है, और एक even number भी है ऐसा, जो कि prime है, तो इसलिए हम यह नहीं कह सकते कभी भी कि सभी odd numbers हमारे prime होते हैं, यह इन दोनों का बहुत बड़ा difference है,